जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों मैंने Realme Narzo 60 5G का Battery Charging Test और Battery Drain Test कर लिया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बैटरी से रिलेटेड उसका जो रिजल्ट देने वाला हूँ कि इसकी जो बैटरी है कितनी फास्ट चार्ज होती है और एक बार फुल चार्ज होने पर आपको कितना बैकअप दे सकती है। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि इस narzo 60 5G के साथ आपको जो है 33 वाट का ही चार्जर देखने को मिलता है और ये जो स्मार्टफोन है 33 वाट की ही फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। वैसे इसकी 18,000 की प्राइस के अकॉर्डिंग इससे भी ज़्यादा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट इसमें दिया जा सकता था, लेकिन कोई बात नहीं, जितना भी दिया ठीक है, मैं आपको इसका रिजल्ट बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि इसके लिए मैंने जो स्क्रीनशॉट थे वो सारे ले लिए थे चार्जिंग के दौरान और इसके बैटरी यूजेज के दौरान, क्योंकि मैं आपको एक साथ रिकॉर्डिंग करके तो बता नहीं सकता और रिकॉर्ड करने से क्या रिजल्ट थोड़ी बदल जाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसका चार्जिंग वाले स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ कि मैंने इसे जो चार्ज शुरुआत की थी इसकी, आप देख सकते हो यहाँ पर 1.7% पे जो है इसकी चार्जिंग की शुरुआत की थी, तब इसमें टाइम हो रहा था नौ बजकर छप्पन मिनट का। और यहाँ पर इस वक्त जो चार्ज था यहाँ पर कह सकते हो कि 2% पहले से चार्ज था। फिर यहाँ पर चार्ज लगाने के बाद मैंने 10 मिनट बाद इसको चेक किया तो यहाँ पर 19% चार्ज हो गया था, यानी कि अगर पहले के 2% कम कर दे तो 10 मिनट में ये 17% चार्ज हो गया था। तो शुरुआत में तो इसकी स्पीड अच्छी खासी थी। उसके बाद मैंने इसका जो स्क्रीनशॉट लिया वो लिया दस बज के चौंतीस मिनट पर, यानी कि कह सकते हैं कि लगभग 38 मिनट में ये जो है बैटरी 56% चार्ज हो चुकी थी, जो कि पहले से 2% थी। तो ऐसा कह सकते हैं कि 38 मिनट में इसकी जो बैटरी चार्ज हुई थी वो 54% ही हुई थी। तो यहाँ पर जैसा कि कंपनी क्लेम करती है कि आधे घंटे में 50% चार्ज हो जाएगा, तो वो तो रियल में यहाँ पर होने वाला नहीं है, उससे तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले ही लेगी। उसके बाद जो स्क्रीनशॉट लिया था मैंने इसकी चार्जिंग के दौरान वो लिया था दस बज के तिरपन मिनट में, तो उस वक्त जो है ये 80% चार्ज हो चुका था। तो ऐसा कह सकते हैं कि एक घंटे में 3 मिनट बाकी थे और ये 80% चार्ज हो चुका था, और पहले के 2% कम कर दे तो ये 78% चार्ज हो चुका था। उसके बाद जो अगला स्क्रीनशॉट लिया था मैंने सीधा इसका 100% चार्ज होने पे लिया था, जो कि चार्ज हुआ था ग्यारह बज के चौदह मिनट में। अगर टोटल टाइम को इसको कैलकुलेट करें तो ये जो है 78 मिनट में 100% चार्ज हो चुकी थी, जिसमें से 2% पहले से ही था। तो ऐसा कह सकते हैं कि 80 मिनट में ये जो बैटरी है फुल चार्ज हो सकती है। थोड़ा बहुत टाइम ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन लगभग 80 मिनट में यानी कि 1 घंटा और 20 मिनट में ये जो है 0 से 100% फुल चार्ज हो जाएगी। तो इस हिसाब से 33 वाट के हिसाब से जो इसकी चार्जिंग स्पीड है अच्छी है। अब बात कर लेते हैं इसकी Battery Drain Test की। मैंने इसे रात के टाइम पर 100% चार्ज कर दिया था, जो कि टाइम देख सकते हो यहाँ पर एक बजकर अड़तालीस मिनट हो रही रात में, यानी कि पौने दो बजे, और 100% चार्ज करके मैंने इसे छोड़ दिया था। और आइडल मोड पर ये था सुबह तक, और उसके बाद जो सुबह मैंने वापस इसे चेक किया तो यहाँ पर 8 बज चुके थे। तो ऐसा कह सकते हैं कि लगभग 6 घंटे में अगर इसे आप आइडल कंडीशन में छोड़ देते हो या फिर नॉर्मल स्टैंड बाई पर छोड़ देते हो तो इसमें 1% का ही बैटरी ड्रॉप हुआ। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि अगर आप रात भर इसे यूज़ नहीं करते हो, ऐसे ही रख देते हो, तो ज़्यादा कोई बैटरी ड्रॉप का इशू कोई भी नहीं देखने को मिलेगा। 6 घंटे के हिसाब से 1% होना काफ़ी अच्छी बात है। अगर इससे थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है तो कह सकते थे कि आइडल कंडीशन में भी ज़्यादा ड्रॉप होता है। और इस दौरान मैंने इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज़ नहीं किया था, लेकिन इसके बाद जो 8 बजे मैंने इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले चालू करके छोड़ दिया था, उसके बाद मैंने दोबारा से चेक किया था साढ़े दस बजे, यानी कि लगभग ढाई घंटे बाद यहाँ पर जो है 96 परसेंट बैटरी रह गई थी। तो तीन परसेंट का जो बैटरी ड्रॉप हुआ था यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में। तो ऐसा कह सकते हैं कि अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज़ करते हो तो लगभग हर घंटे में एक परसेंट का जो बैटरी ड्रॉप देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को अगर आप यूज़ नहीं करोगे तो बैटरी ड्रॉप इतना ज़्यादा नहीं होगा। इसके बाद मैंने इसे यूज़ करना शुरू किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यूज़ करने के बाद 96 से 76 पर आ चुका था और यहाँ पर जो स्क्रीन ऑन टाइम मिला था मुझे एक घंटा छत्तीस मिनट का मिला था। और यहाँ पर टोटल दस घंटे और अड़तालीस मिनट तक ये मोबाइल जो ऑन था, जिसमें से एक घंटे छत्तीस मिनट का स्क्रीन ऑन टाइम मिला। तो ऐसा कह सकते हैं कि लगभग डेढ़ घंटे के यूज़ के दौरान, स्क्रीन ऑन टाइम के दौरान यहाँ पर जो है बीस परसेंट का ड्रॉप देखने को मिला बैटरी में। और एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि Battery Drain Test के दौरान मैंने इसमें जो है वाईफाई ऑन कर रखा था और इसका जो है फाइव जी वाला मोड भी ऑन था और मैंने इसकी जो ब्राइटनेस है उसको ऑटो मोड में सेट कर रखा था। तो इस कंडीशन में आपको ये जो Battery Drain Test देखने को मिल रहा है। अब आ जाता है इसके अगले स्क्रीनशॉट पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि लास्ट में जो एक परसेंट बैटरी बची थी और उस टोटल 99% परसेंट बैटरी ड्रॉप के दौरान जो टोटल मुझे स्क्रीन ऑन टाइम मिला सात घंटे और बावन मिनट का स्क्रीन ऑन टाइम मिला, जिसके अंदर मैंने पबजी वगैरह भी प्ले किया था, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी किया था, यूट्यूब भी प्ले किया था और कुछ मूवीज़ वगैरह भी देखी थी। तो मिक्स यूज़ मैंने इसमें किया, सोशल मीडिया भी यूज़ किया। तो वो सब मिक्स यूज़ के हिसाब से मुझे जो स्क्रीन ऑन टाइम मिला यहाँ पर सात घंटे और बावन मिनट का जो स्क्रीन ऑन टाइम मिला। टोटल जो ये स्मार्टफोन ऑन रहा था वो रहा था एक दिन और आठ घंटे तक। तो उस हिसाब से कह सकते हैं कि इसका जो बैटरी बैकअप है काफ़ी अच्छा होने वाला है। अगर कोई स्मार्टफोन पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होने के बाद इस तरह का कोई स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाए लगभग सात घंटा या उससे भी ज़्यादा, तो उसकी बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो उस हिसाब से इसका जो बैटरी बैकअप है काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा मुझे मिला। और स्क्रीन ऑन टाइम डिपेंड कर सकता है कि आप किस हिसाब से इसे यूज़ करते हो। ज़्यादा हैवी यूज़ करोगे तो कम स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा और नॉर्मल या फिर मीडियम यूज़ करोगे तो ज़्यादा स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप को लेकर आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है जिस तरह के रिजल्ट मुझे देखने को मिले इस स्मार्टफोन के अंदर। और इसकी Battery Charging Speed भी ठीक लगी, अस्सी मिनट में फुल चार्ज हो जाएगा। तो ये था इसका Battery Charging Test और Battery Drain Test. ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपके मन में इसको लेकर कोई सवाल हो तो वो भी आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर से पूछ सकते हो। और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, शेयर कर देना। और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो।